हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं डॉक्टर SUMAN GUPTA, स्त्री एवं प्रसूति रोग विशेषज्ञ। और आपका सवाल है कि pregnancy के दौरान कब्ज हो रही है, यानी कि constipation हो रहा है और लेटरिन जाने पर बहुत परेशानी और दर्द हो रही है, तो क्या करूं? दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने भोजन में बदलाव करना है। भोजन में हरी पत्तेदार सब्जियां लेनी है, फल और सलाद लेना है, दही लेना है और ड्राई फ्रूट्स, नट्स और भुना चना, भुना मूंगफली, यानी कि आपको हाई फाइबर डाइट लेनी है, गेहूं की चोकर युक्त रोटी लेनी है। साथ में भोजन करते समय आप रसीली सब्जियां बनवाइए और कम से कम दो तीन कटोरी रसीली सब्जी, सब्जियों का पानी भी पीजिए। आप चाहें तो रसीली दाल और सब्जियों का सूप भी पी सकते हैं। जितना ज़्यादा आप पानी पिएंगे उतना ही ज़्यादा आपको constipation में आराम मिलेगा। दिन में कम से कम दस गिलास गुनगुना पानी जरूर पीजिए। तीसरी बात है कि आपको व्यायाम करना है, कम से कम आधा घंटा सुबह और आधा घंटा शाम को आप चलिए और आधा घंटा जो pregnancy में योगा बताए जाते हैं उनको कीजिए। अब दवाइयों में आप क्या ले सकते हैं? सबसे जो सेफ है वह Isabgol की भूसी है, जिसे आप रात को दूध में मिलाकर पी सकते हैं। रात को गर्म दूध पीना भी अच्छा होता है constipation के लिए। आप मुनक्के का सेवन भी कर सकते हैं। इसके बाद ग्लिसरीन रेक्टल सपोजिटरीज आती हैं, वह लगा सकते हैं। enema लगाने से आपको नुकसान हो सकता है, वह आप अपने डॉक्टर से पूछकर ही लगवाइए। अगर बहुत ज़्यादा ज़रूरत है तभी हम enema लगाते हैं, अदरवाइज़ enema का इस्तेमाल हम केवल डिलीवरी होने से पहले ही करते हैं। ऑस्मोटिक laxative जैसे कि लैक्टुलोज और पॉलीइथाइलिन ग्लाइकोल सिरप जो आते हैं बाज़ार में, उनका इस्तेमाल हम कभी-कभी ही पेशेंट्स को करने के लिए देते हैं। लंबे समय तक इस्तेमाल करने से उससे इलेक्ट्रोलाइट डिस्टर्बेंस हो जाता है। और जो stimulant laxative होते हैं जैसे सेना है या बिस्कोडल है, उसको हम pregnancy के दौरान अवॉइड करते हैं। और enema भी हम pregnancy के दौरान नहीं लगाते हैं क्योंकि वह भी stimulant होता है, उससे फर्स्ट ट्राइमेस्टर में मिसकैरेज होने की संभावना होती है और सेकेंड और थर्ड ट्राइमेस्टर में प्री टर्म लेबर पेन्स आ सकते हैं। तो पेशेंट को जो भी laxative हम प्रिस्क्राइब करते हैं वो पेशेंट के एग्जामिनेशन और ज़रूरत के हिसाब से पेशेंट को बताए जाते हैं कि उनको कौन सा laxative सूट करेगा। और बेहतर होगा कि आप अपने लाइफस्टाइल में ही चेंज करें जिससे कि आपको constipation ना हो। Constipation मेनली जो pregnancy के दौरान hormones निकलते हैं उनकी वजह से constipation होता है। साथ में जब आप आयरन, कैल्शियम, विटामिन्स की गोलियां लेते हैं तो वह भी कहीं हद तक रिस्पॉन्सिबल होते हैं constipation के लिए। लेकिन अगर आप अपने लाइफस्टाइल में परिवर्तन करेंगे, हाई फाइबर डाइट लेंगे, फ्लूइड बहुत ज़्यादा लेंगे, लिक्विड डाइट लेंगे और साथ में एक्सरसाइज करेंगे तो आपको constipation नहीं होगा। अगर आपको constipation है तो आपके डॉक्टर से आप ज़रूर संपर्क कीजिए, अपने आप इलाज मत कीजिए क्योंकि कई सारे laxative बाज़ार में ऐसे आते हैं जो आपको मिसकैरेज या फिर प्री टर्म लेबर पेन्स की परेशानी दे सकते हैं। Thank you friends.